नमस्कार, स्वागत है आपका India TV में। मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य, उत्तर प्रदेश के बरेली से। आज हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान मौजूद हैं बातचीत करने के लिए। इत्तेहादुल मिल्लत काउंसिल के राष्ट्रीय अध्यक्ष maulana tauqeer raza khan साहब हमारे साथ हैं, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, और India TV पर इनका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और रजा साहब अपने बयानों को लेकर, विवादों को लेकर हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं। आजकल थोड़े नाराज चल रहे हैं रजा साहब।
नहीं, नाराज बिल्कुल नहीं चल रहे हैं, ये किसी ने गलत इत्तला दी है। जो माहौल है उस माहौल से हमें ये अंदेशा हो रहा है कि हमारे देश का कहीं नुकसान हो जाएगा, तो फिक्रमंद हैं। नाराज कहना जो है वो ठीक नहीं है, फिक्रमंद हैं।
फिक्रमंद है। तो आ, मैं जानना चाहता हूं कि आज मैं एक सियासतदान से बात कर रहा हूं, मुसलमानों के रहनुमा से बात कर रहा हूं, मैं आला हजरत के चश्मो चराग से बातचीत कर रहा हूं या फिर एक हिंदुस्तानी से बातचीत हो रही है?
नहीं, मैं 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 एक हिंदुस्तानी की हैसियत से बात कर रहा हूँ और अपने देश से प्यार करने वाले से आप बात कर रहे हैं। और मेरा मजहब, मेरा ख़ानदान, मेरा शहर, सब मेरा देश है और मैं अपने देश से प्यार करता हूँ।
भिवानी मामले पर काफ़ी गुस्सा है आपके अंदर। आपने कहा कि दोषियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई तो महाभारत होगा। आप कहते हैं कि हमारी लाठी में भी दम है।
नहीं, मैंने देखिए ये वाक़या है सोलह तारीख का। हमने बिल्कुल इस मामले में कोई दखल नहीं दिया, क्योंकि ये मॉब लिंचिंग जैसे मामला जो है अब तो इंडिया में आम हो गए हैं। हमने कोई मांग नहीं की, कोई दखल नहीं दिया, लेकिन तकलीफ और परेशानी तब पैदा होती है जब कातिलों की हिमायत में जलसे किए जाते हैं, सभाएं की जाती हैं और उनको बरी करने के लिए, उनकी दफाएं हटाने के लिए, तो जब कातिलों के, आतंकवादियों की हिमायत में जलसे किए जाने लगे, सभाएं किए जाने लगे, तो ये देश के लिए गंभीर बात हो जाती है, क्योंकि जिसने कत्ल किया है उसको कानून के जद में है, वो कानून अपनी कार्रवाई करेगा, अदालत जो भी चाहे फैसला करे। लेकिन पब्लिक का दबाव बनाना और ख़ास तौर से ऐसे संगठनों को जो सांप्रदायिकता का जहर फैलाते रहे हैं, तो मुझे उस कत्ल से ज़्यादा गंभीर बात ये लगती है कि उन कातिलों की हिमायत में जो लोग खड़े हुए हैं और बड़े-बड़े संगठन हैं ये जो अपने आप को देश प्रेमी संगठन कहते हैं, तो ये कौन सा देश प्रेम है? संविधान से आपको प्यार है या आपको अपनी ताकत का घमंड है?
ताकत के जोर पर आप उन कातिलों के खिलाफ कार्रवाई करने से पुलिस को, और पुलिस को यहां तक चैलेंज कर दिया कि पुलिस आएगी अपने पैरों पर लेकिन जाएगी अपने पैरों से वापस नहीं जा सकेगी। ये कौन सा देश प्रेम है और ये कौन सा इंसाफ है?
इसलिए आप वीएचपी और बजरंग दल को आतंकवादी संगठन, आतंकी संगठन,
नहीं, आतंकवादी तो वो हैं, आतंकवादी वो हैं, लेकिन मुश्किल ये है कि हम कुछ भी मांग कर लें, सरकार ने हमारी बात पर गौर ही नहीं करना है। हमने कहा नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी होनी चाहिए, उसने तौहीन की, बदतमीजी की, उसको और ज्यादा सिक्योरिटी दे दी गई, गिरफ्तार नहीं किया गया। तो हम इनके खिलाफ जो मांग कर रहे हैं, हम जानते हैं कि हमारी मांग की कोई अहमियत नहीं है, न सुना जाएगा न गौर किया जाएगा, लेकिन कम से कम इतना तो होना ही चाहिए कि जिन लोगों ने उन कातिलों के समर्थन में सभाएं की हैं, तकरीरें की हैं, भाषण दिए हैं, उन लोगों को चिन्हित करके, वो सारे मौजूद हैं, उनके सारी वीडियो रिकॉर्डिंग मौजूद है, उन सारों को चिन्हित करके उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। ये देश हित में है, क्योंकि कत्ल की हिमायत, अब देखिए मोनू मानेसर को कहा जाता है कि वो हिंदू समाज का मसीहा है, हिंदू समाज का नायक है, तो ऐसा नायक बनने की फिर और लोगों में अभिलाषा पैदा होगी और लोगों में जोश पैदा होगा कि हम भी दो चार मुसलमान मार देते हैं, देश में आतंकवाद फैला देते हैं, हम भी हीरो बन जाएंगे। तो देश में अफरा तफरी का माहौल बनाने की कोशिश है जो इन लोगों ने ये हरकत की है। तो ये ये गंभीर विषय है, गंभीर, और ये हुकूमत को सोचना चाहिए कि देश में अमन अमान रहना चाहिए, कानून का राज रहना चाहिए या इन लोगों की लाठी का राज रहना चाहिए। जो पुलिस की टांगे तोड़ने की बात करते हैं, क्या ये लोग देश प्रेमी हो सकते हैं?
आप कहते हैं ये लोग हिंसा फैलाने की बात करते हैं, एमआईएम के नेता कहते हैं हम पंद्रह करोड़ में छोड़ दो आज फ्री, हम बता दें क्या होगा। आप कहते हैं कि आमने सामने की लड़ाई हुई, अगर मुसलमान मुस्लिम युवा जाग गए तो देश का नक्शा बदल देंगे, तो फिर आपको इसलिए वो आपको कहते हैं आप कट्टरपंथी संगठन है, आप आतंकी संगठन है।
नहीं, नहीं, मैं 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 ऐसा बिल्कुल नहीं कहता हूं। मैंने हमेशा ये कहा है कि मुसलमान सब्र कर रहा है, अपने बच्चों का कत्ल, अभी दो वहां मार दिए, तीन अभी गया में मार दिए, तो हम सब्र कर रहे हैं, लेकिन हमारे सब्र, हम अपने नौजवानों को रोकते हैं कि हमें किसी भी हालत में कानून अपने हाथ में नहीं लेना है। लेकिन जिस दिन ये नौजवान, मैंने ये बात कही थी कि जिस दिन ये नौजवान हमारे कंट्रोल से बाहर हो गए, तो जब तक हम बैठे हैं, कल हम नहीं रहेंगे, तो हम उन नौजवानों को कैसे कंट्रोल करेंगे? तो देश का माहौल ऐसा क्यों बनने दिया जाए कि नौजवान कानून अपने हाथ में लेने पर मजबूर हो जाएं। एक पक्ष है वो मुसलसल जब भी मौका मिलता है सौ दो सौ लोग इकट्ठे होते हैं, भीड़ जमा होती है, गौकशी के नाम पर या किसी के नाम पर, चोरी के नाम पर उसका कत्ल कर दिया जाता है, या मुसलमान होने के नाम पर, क्या खा रहा है क्या पहन रहा है इसके नाम पर उसका कत्ल कर दिया जाता है। तो ये कत्ल, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी के ज़माने में हो रहा है, ये पहले भी होता रहा है। भारतीय जनता पार्टी की आज जिम्मेदारी ये है कि इन लोगों पर जब तक शिकंजा नहीं कसा जाएगा देश में अमन अमान का माहौल नहीं बनेगा। और मैंने
तो रा, राजस्थान में तो बीजेपी नहीं है रजा साहब।
नहीं, मैं इसमें बीजेपी और कांग्रेस की बात ही नहीं कर रहा हूं। जवाब कांग्रेस का भी उतना ही तलब किया जाएगा जितना बीजेपी का किया जा रहा है, लेकिन चूंकि देश में बीजेपी की सरकार है तो जवाबदेही बीजेपी की बनती है।
अभी आपने एक हाल में बयान दिया, आपने कहा कि आपने हिंदुओं को कहा कि अगर हिम्मत है तो आमने सामने की लड़ाई लड़ लो आके। आपने कहा मोदी धृतराष्ट्र हैं, हो गए हैं, कलयुगी धृतराष्ट्र आपने कहा उनको। ये किस संदर्भ में था? ये भी आप मानते हैं कि ये भारत को जोड़ने वाला बयान है, या फिर इस तरह की बातें कहने से अमन अमान आएगा, सामाजिक सौहार्द बढ़ेंगे?
ये ये बात मैंने मेरी इस बात को इस अंदाज में लेना चाहिए कि मैं हिंदू समाज से कितनी कुर्बत रखता हूँ, हिंदू समाज को समझने की कोशिश करता हूँ, पढ़ता हूँ। और मैंने ये देखा महाभारत काल में जो कुछ भी हुआ, आज बेऐन ही वही सब कुछ हो रहा है। सारा कुछ देख रहे हैं और वो ये जान भी रहे हैं और मान भी रहे हैं कि गलत हो रहा है। इसके बावजूद वो कार्रवाई उन लोगों पर इसलिए नहीं कर रहे कि वो उनके अपने लोग हैं। यही हाल उस वक्त हुआ था कि धृतराष्ट्र देख रहे थे और समझ रहे थे कि सब गलत हो रहा है, लेकिन उनके अपने गलत कर रहे थे, इसलिए उन्होंने उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। और नतीजे में महाभारत जैसा एक, एक युद्ध। तो मैं ये नहीं कहता कि हम हम कौरवों की तरह मजलूम हैं या आप पांडवों की तरह जालिम हैं, लेकिन हालात जो है इस वक्त वो बिल्कुल यही है कि हम उसी तरह उतने ही कमजोर हैं। हुकूमत उनकी हिमायत कर रही है जो ताकत वाले हैं, जो लाठी लेकर चलते हैं, जो असलहा लेकर चलते हैं, जो मुसलमानों के खिलाफ जुल्म की बात करते हैं, मुसलमान के खिलाफ नफरत की बात करते हैं, हुकूमत उनके साथ है। तो मुझे तकलीफ इस बात की है कि आने वाले वक्त में नरेंद्र मोदी को लोग कहीं तारीख कहीं इन अल्फाज में याद ना करे। नरेंद्र मोदी को वक्त रहते इस सिलसिले में कोई फैसला लेना चाहिए।
आपने कहा कि आपके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, आपने कहा आप घुमा के पेश करने की कोशिश की, कहीं ऐसा तो नहीं किया आपको लगता है आप सवालों से घिर रहे हैं तो आपने कह दिया कि मेरे बयान को सही तरीके से समझा नहीं गया, इसलिए तोड़ मरोड़ कर।
नहीं, मेरा मैंने जो, जो बयान दिया है वही बयान दे रहा हूं मैं। मैं कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी को धृतराष्ट्र की भूमिका से बाहर आना चाहिए और ये जितने दुर्योधन और जितने ये दुशासन, जो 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 नक, दुशासन ने तो एक साड़ी खींची थी, आज तो हर जिले में नकाब खींचने वाले लोग मौजूद हैं, नकाब खींचने वाले लोग हर जगह मौजूद हैं। लड़की को नंगा करने की कोशिश की जा रही है, बेहया और बेशर्म बनाने की कोशिश की जा रही है। इन लोगों के खिलाफ, इन दुशासनों और दुर्योधनों पर अगर कार्रवाई नरेंद्र मोदी नहीं करते हैं तो मैं सीधा ठोक के कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी को कल आने वाला समाज, कल इतिहास उन्हें नए युग का धृतराष्ट्र ही नाम देगी। सबका साथ और सबके विकास की बात करते हो तो जमीन पर यह दिखाओ कि तुम सबका साथ चाहते हो, सबका विकास चाहते हो। क्या मुसलमानों का कत्ल कर देना ये सबका विकास है? क्या, क्या कातिलों की हिमायत करना ये सबका विकास है? कातिलों पर कार्रवाई ना होना ये सबका विकास है? तो नरेंद्र मोदी की कथनी और करनी में जो अंतर है, उस अंतर को जिस दिन ये खत्म कर देंगे उस दिन हमारी कांग्रेस से कोई रिश्तेदारी नहीं है, हमारी समाजवादी से कोई दोस्ती नहीं है, हम अपने देश से प्यार करते हैं और देश हित में अगर नरेंद्र मोदी काम करेंगे तो नरेंद्र मोदी का भी साथ दिया जाएगा। वरना मैं तो कहता हूं कि नरेंद्र मोदी में अगर इंसानियत के लिए, मानवता के लिए हमदर्दी है तो ये जो कत्ल हो रहे हैं, इन कत्लों के उन्हें जिम्मेदारी लेते हुए अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। नरेंद्र मोदी अगर ईमानदार हैं तो जब वोट मांगने के लिए वो चुनाव चुनाव प्रचार के लिए जाते हैं तो प्रधानमंत्री की हैसियत से उन्हें नहीं जाना चाहिए, छुट्टी लेकर जाना चाहिए। नरेंद्र मोदी की हैसियत से आप जाइए, आप प्रधानमंत्री की हैसियत से आपको नहीं जाना चाहिए।
ठीक है, आ, आप हर बात में आपके ऊपर आरोप लगता है कि आप लोगों को भड़काने और धमकाने का काम करते हैं।
मैंने हमेशा लोगों को समझाने का काम किया है और आज भी मैं इतना फिक्रमंद हूं कि पानी सर से ऊंचा उठ चुका है। एक और महाभारत हिंदुस्तान में बिल्कुल तैयार रखी है।
किस तरह के महाभारत बात कहते हैं?
हम हम उस हम उसको रोकना चाहते हैं।
किस तरह का महाभारत?
भाई आ, आ, आप कत्ल करेंगे तो खून खराबा खून खराबा हो जाएगा अगर लोगों ने तवज्जो नहीं दी, अगर लोगों ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया, अगर हुकूमत ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी तो इस खून खराबे से रोका नहीं जा सकता।
खून खराबा वाला महाभारत, आमने सामने वाला महाभारत।
हम कब तक अपने आप को कत्ल करवाते रहेंगे, कब तक अपने बच्चों की लाशें अपने कंधों पर उठाते रहेंगे? सबसे पहले इसी यही माहौल ना बने, इसके लिए हमने ये तय किया है कि पंद्रह दिन का हमने वक्त दिया है हुकूमत को कि इन तमाम चीज़ों पर गौर करें और कोई रणनीति ऐसी बनाए कि ऐसे माहौल से हमारे देश को ना गुजरना पड़े। और अगर उन्होंने हमारे इस बात पर गौर नहीं किया तो उसके बाद हम फैसला लेने पर मजबूर होंगे और पूरे हिंदुस्तान से इंशाअल्लाह मुसलमान निकलेंगे, मुसलमान निकलेंगे और दिल्ली तक जाएंगे, संसद का घेराव किया जाए।
आप कह रहे हैं कि अपराध, आप कह रहे हैं कि अपराध सिर्फ मुसलमानों को विशेष तौर पर लेकर हो रहा है। आप अपराधों को भी धर्म के आधार पर अलग अलग करने की कोशिश कर रहे हैं। आप कह रहे हैं सिर्फ मुसलमानों को सताया जा रहा है, इसलिए अपराध भी मुसलमानों के खिलाफ ही बढ़े हैं।
मुसलमान के खिलाफ अपराध नहीं बढ़ा है, अपराध वो उसे समझ ही नहीं रहे हैं। वो तो ये समझ रहे हैं कि मुसलमान को मार देना ये बड़े पुण्य का काम है, पुण्य का काम समझ वो इसे अपराध जिस दिन समझेंगे, मानव हत्या को जिस दिन अपराध समझेंगे, जिस दिन वो ये, ये समझेंगे कि हम अपने एक हिंदुस्तान भाई का कत्ल कर रहे हैं, उस दिन ये काम नहीं करेंगे। लेकिन वो ये समझ रहे हैं कि ये बड़ा पुण्य का काम है, इसलिए हमें करना चाहिए।
ये पुण्य का काम है।
और उन्हें ये पता है कि मुसलमान का कत्ल करने से, मुसलमान को सताने से हमें हुकूमत हमारी सरपरस्ती करेगी, हमें कोई सजा नहीं मिलेगी। और देख लीजिए आप, मोनू मानेसर का नाम इस वक्त इससे गायब है। मोनू मानेसर, मोनू मानेसर को, मोनू मानेसर को इल्जाम है उसके ऊपर, तो कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
अच्छा ठीक है, आप मोनू मानेसर, आप, आपने तीन बार जिक्र किया जी।
अदालत उसे मुजरिम है, अदालत सजा देगी, मुजरिम नहीं है अदालत बाइज्जत बरी कर देगी।
कन्हैया लाल का सर तन से जुदा कर दिया गया, उसका वीडियो भी बाकायदा वायरल किया गया, वो भी पुण्य का काम था।
ना, हिंदुस्तान में एक भी ऐसा आदमी बताइए जिसने उस कत्ल की हिमायत की हो।
तो हर चौक चौराहे पर ये नारे लग रहे।
नहीं नहीं, हमने हर चौक चौराहे, हमने हर चौक चौराहे पर मजम्मत की है और हमने ये यहां तक कहा है कि जिन लोगों ने कन्हैया लाल की हत्या की है उन्होंने कन्हैया लाल के घर वालों का नुकसान बाद में किया है, पहले पूरे मुस्लिम समाज का नुकसान किया है, क्योंकि मुस्लिम समाज को बदनाम करने का काम उन्होंने किया है।
आप, आपने उस समय कोई आंदोलन की बात नहीं की। आप ये कहते हैं कि सामाजिक अपराध होते हैं, लेकिन जब कुछ मुस्लिम युवकों को मारा जाता है तो आप कहते हैं कि मुस्लिम, मुसलमानों को सताया जा रहा है चूंकि पुण्य कमाने का यह काम है। तो एक अपराध को दो चश्मे से कैसे देखा जा सकता है?
नहीं, एक अपराध को दो चश्मे से नहीं देखा जा रहा है। देखिए, एक हुआ मेरा और आपका झगड़ा हो गया, अटेंड हो गया, प्लानिंग कुछ नहीं थी, आपने मेरे साथ ज्यादती की, मैंने आपके साथ ज्यादती की, किसी ने ज्यादा कर दी, ये एक अलग बात हो गई। लेकिन प्लान्ड है, पूरा सब स्क्रिप्टेड है, अगवा किया जाता है, उसको फिर छुपाया जाता है, सारी कार्रवाई की जाती है। और इसमें सबसे बड़ी अगर जिम्मेदार है कोई तो हरियाणा की पुलिस है, जिसको उन्होंने सुपुर्द करने की कोशिश की थी और उन्होंने लेने से इनकार कर दिया। अगर पुलिस ने ले लिया होता उन्हें तो शायद वो उनको जलाकर ना मारा गया होता। तो ऐसे ऐसे अपराध जो धार्मिक मानसिकता से किए जा रहे हैं और सवाब कमाने के लिए किए जा रहे हैं। हम तो अपने नौजवानों से कहते हैं कि किसी भी हालत में कानून अपने हाथ में नहीं लेना है, उन्हें कानून का कोई डर नहीं है और उनको अंदाजा है इस बात का कि हुकूमत से हमें शाबाशी मिलेगी, हमारे समाज से हमें शाबाशी मिलेगी। ये बहुत गंभीर बात है।
आप कह रहे हैं उनको कानून का खौफ नहीं है इसलिए वो इस तरह के काम कर रहे हैं। तो आपको कोर्ट कचहरी अदालत पुलिस किसी पे भरोसा नहीं है?
हाँ, नहीं, भरोसा ना होता तो हम माननीय नरेंद्र मोदी जी से क्यों मांग करते कि इस तरफ तवज्जो दीजिए आप, ये जो कुछ भी हो रहा है इस तरफ आपको तवज्जो देनी चाहिए। और विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल ने चूंकि उन लोगों की हिमायत में धरने प्रदर्शन किए हैं और सभाएं की हैं, इसलिए आतंकवाद को जो बढ़ावा देने की कोशिश कर रहा है, ऐसे संगठनों पर पाबंदी की मांग की है हमने। अगर आतंकवाद को मैं बढ़ावा देता हूं तो मैं अपराधी हूं, मेरे ऊपर पाबंदी लगाई जानी चाहिए, मुझे गिरफ्तार किया जाना चाहिए।
तो लोग तो कहते हैं आप भड़काऊ बयानबाजी करते हैं।
नहीं, भड़काऊ लोगों के कहने से भड़काऊ नहीं होगा। अगर आपको लगता है मैंने अभी तक जो बात की है वो भड़काऊ है तो तो फिर मेरे ऊपर मुकदमा लिखा जाना चाहिए।
नहीं नहीं, मैं कहता हूं लोग कहते हैं, तो लोग आरोप लगाते हैं, आरोप तय करने का हक अदालत को है।
नहीं, लोग तो कुछ लोग तो कुछ भी कहते हैं। लो, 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 लोग तो ये भी कहते हैं कि मैं दरपर्दा मैं आरएसएस से हाथ मिला के बैठा हुआ हूं। लोग ये भी कहते हैं कि मेरा बीजेपी से मेरा ताल्लुक है। तो लोगों के कहने का नहीं, मेरा मेरा किरदार आपके सामने है।
मैं एक और जी जी ठीक बिल्कुल, मैं एक और विवादित बयान का जिक्र करूंगा, उसके बाद आपके नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ वाले बयान पर आऊंगा। आपने कहा, आप हिंदुओं को बार बार सवाल करा, आपने कहा हिंदू महिलाओं को पता नहीं होता उस बच्चे का बाप कौन है। क्या इस तरह के बयानबाजी से सोशल हार्मनी आएगी? आप, आपको लगता है सामाजिक समरसता बनेगी, गंगा जमनी तहजीब फलेगी फूलेगी, या फिर खटास बढ़ेगी और डिवीजन दूर होगा?
नहीं, ये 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 बात मैंने किस संदर्भ में कही?
आपका संदर्भ लोग बाद में समझते हैं, लेकिन मैसेज पहले दूसरा चला जाता है।
नहीं, संदर्भ नहीं, किस संदर्भ में कही? बात ये हुई जैसे अभी <coughs> उन लोगों का जिक्र आया पांच पति वाली महिला का। तो बात को समझने के लिए संदर्भ समझना पड़ेगा। अब मेरे यहां किसी औरत के अगर, मैं हिंदू समाज की बात नहीं कर रहा हूं, आप मुझे ये बता दें कि किसी कोई औरत चार या पांच या सात पतियों वाली है तो वो ये कैसे तय कर सकती है कि उसके पेट में जो बच्चा है वो किसका है? ये, ये कौन सी साइंस तय करेगी और ये तय करने की कहां जरूरत होती है? तो मैंने किसी समाज को भड़काने के लिए या किसी की तौहीन करने के लिए नहीं, बल्कि अब वो पूरी बात समझिए कि किस संदर्भ में मैंने बात कही है तो आपकी बात समझ में आएगी।
अब योगी आदित्यनाथ,
और, और, और मैं खास तौर से मैं एक बात कहता हूं, मैं मुसलमान हूं और आज मैं आपको वजाहत करूं मैं कि मुसलमान, आप हिंदू हैं, आप हिंदू क्यों हैं? आपके पास इसका जवाब नहीं होगा कि आप हिंदू क्यों हैं। आप हिंदू इसलिए हैं कि हिंदू माता पिता के घर में आपने जन्म लिया है या किसी और वजह से हिंदू है। मैं मुसलमान हूं क्योंकि मैंने मुसलमान के घर जन्म लिया है। लेकिन असल हिंदू और असल मुसलमान मैं उसे मानता हूं जो अपने धर्म को समझने की कोशिश करे और बाकी धर्मों को भी पढ़े, बाकी धर्मों को भी समझे, उसके बाद जो धर्म अच्छा लगता है। मैंने बहुत स्टडी की, बहुत समझने की कोशिश की कि क्या मैं सिर्फ इसलिए मुसलमान रहूं कि मैंने मुसलमान के घर जन्म लिया है। मैंने हिंदुत्व को भी समझने की कोशिश की है। और एक तो मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि हिंदू कोई धर्म है, बल्कि हिंदू भी जो पढ़े लिखे समझदार हिंदू है वो भी ये मानते हैं कि हिंदू कोई धर्म नहीं है, सनातन धर्म है, आर्य समाज है। तो हिंदू और मुस्लिम जो होता है, मैं इसके सख्त खिलाफ हूं। तमाम हिंदुस्तानी हैं और हिंदुस्तानियों का कत्ल करना, हिंदुस्तानियों को सताना, मुसलमान हिंदुस्तान का एक अंग है और इस एक अंग को अगर कमजोर कर दिया जाएगा तो देश कमजोर होने का अंदेशा है।
ठीक है, आपने हिंदुस्तान और मुसलमान की बात की, एक सवाल पूछूंगा उसके बाद आगे बढ़ूंगा। तो मुसलमान पहले मुसलमान है या फिर पहले हिंदुस्तानी है?
मैं पहले हिंदुस्तानी हूं, उसके बाद मैं, मैंने बताया ना कि मैं मुसलमान के घर पैदा हुआ, मैं मुसलमान इसलिए नहीं हूं। मैंने फिर इस्लाम को समझा, मैंने हिंदुत्व को समझा, मैंने तम, तमाम मजाहिब को समझने की कोशिश की, मुझे फिर उसके बाद जो अच्छा लगा वो मैंने इख्तियार किया।
ठीक है जी, ठीक है।
और मैं हिंदू समाज से भी ये कहता हूं कि हिंदू समाज को चाहिए, हर नौजवान को ये चाहिए कि तमाम तास्सुब हटा के एक आम आदमी बन के उसे ये सोचना चाहिए कि वो हिंदू क्यों है और उसे हिंदू क्यों रहना चाहिए।
बिल्कुल।
तब जो फैसला होगा तब वो अच्छा हिंदू बनेगा। वो सिर्फ इसलिए हिंदू है कि हिंदू माता पिता हैं तो वो अच्छा हिंदू नहीं बन सकता।
तौकीर रजा साहब, 2022 में आप कांग्रेस के साथ जाते हैं यूपी चुनाव से पहले, फिर आप योगी की तारीफ भी करते हैं, तो आपका राजनीतिक जो लक्ष्य है या फिर जो आप राजनीति करना चाहते हो किस ओर से करना चाहते
मैं राजनीति करता हूं मानवता की, अच्छाई की। मैं राजनीतिक वोट बैंक की राजनीति नहीं करता। वोट बैंक की जो राजनीति करते हैं वही कत्ल और नफरत की राजनीति करते हैं।
हो? इसलिए मैं पूछ रहा हूं, आप राहुल जी की तारीफ भी करते हैं, आप आप प्रियंका जी की भी तारीफ करते हैं, आप योगी की भी तारीफ करते हैं।
मैं, मैं मैंने पिछली जो सरकार थी अखिलेश यादव की, उस सरकार में जो माहौल देखा था, तो इस बार के चुनाव में भी ऐसा लग रहा था जैसे शायद कि अखिलेश की सरकार बन जाएगी। तो मेरी ये कोशिश थी कि उनकी खुद मुख्तार सरकार नहीं होनी चाहिए। खुद मुख्तार अगर सरकार होगी तो खुद मुख्तारी के फैसले होंगे, फिर वो कुछ नहीं देखेंगे, कुछ नहीं सुनेंगे। तो मेरी कोशिश थी कि कांग्रेस को इतनी मजबूती तो मिल जाए कि कम से कम वो सरकार में शामिल हो सके, ताकि उन्हें खुद मुख्तारी के फैसले लेने से बाज रखा जा सके। लेकिन ये कि हमारे अंदाजे गलत साबित हुए। तो मैं मैं कांग्रेस का हिमायती नहीं हूं, मैं भारतीय जनता पार्टी का मुखालिफ नहीं हूं, मैं नीतियों पर काम करने वाला आदमी हूं। भारतीय जनता पार्टी अगर मानवता की बात करती है, मैं भारतीय जनता पार्टी की हिमायत करता हूं। मैंने योगी जी की तारीफ इसलिए नहीं की कि योगी जी भारतीय जनता पार्टी के हैं या हमारे मुख्यमंत्री हैं, बल्कि मुझे ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं उन्होंने राजधर्म का पालन किया। मैंने कहा ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए। और मैंने तो नरेंद्र मोदी से भी ये बात कही थी कि आपको जिस तरीके पर उत्तर प्रदेश को योगी आदित्यनाथ चला रहे हैं, आपको योगी आदित्यनाथ से ट्रेनिंग लेना चाहिए कि किस तरह देश चलाया जाता है। अगर जिस तरह से आप देश चला रहे हैं तो ये देश बर्बादी की तरफ जा रहा है। आपको चाहिए कि सबका साथ और सबका विकास की आप बात करते हो तो सबके साथ न्याय होना चाहिए, और वो न्याय हमें नहीं मिल रहा है। वो न्याय
उत्तर प्रदेश में वो न्याय मिल रहा है आपको? उत्तर प्रदेश में न्याय मिल रहा है आपको?
नहीं, उत्तर प्रदेश में कहीं इस किस्म का माहौल नहीं बन रहा है। उत्तर प्रदेश हमारा सबसे बड़ा मसला जो है वो दंगा और फसाद है। मैं देख रहा हूं मे, मे, मेरे यहां दंगे नहीं हो रहे हैं, फसाद नहीं हो रहे हैं, कहीं इस किस्म का माहौल नहीं बना हुआ है। और योगी जी के यहाँ मैंने ये देखा है कि जो जरूरतमंद गया है, उस जरूरतमंद को उन्होंने हिंदू और मुसलमान के चश्मे से नहीं देखा है। मैंने देखा बुरके वाली जाती हैं, न्याय लेकर आती हैं। तो हमें हमारी दौड़ी दाढ़ी और टोपी की वजह से अगर हमारे साथ अन्याय करोगे तो ये बात अच्छी नहीं है। तो योगी आदित्यनाथ जी का जो मैंने तरीका देखा है, मैं तो बिल्कुल इसके लिए तैयार हूं कि नरेंद्र मोदी अगर मा, मानवता की बात करते हैं और सबके साथ की बात करते हैं, हम योगी मोदी जी का साथ देने को तैयार हैं, लेकिन वो जो जुमले बोलते हैं वो हमें जमीन पे नजर आने चाहिए। वो हवाई बातें और जुमलेबाजी जो है, इस जुमलेबाजी से हमारा काम नहीं चल रहा है। हमें काम दिखना चाहिए और हमें काम करके दिखाइए। और हमें अभी पहले भिवानी कांड का इंसाफ दिलवाइए और जिन लोगों ने उनके हिमायत में सभाएं की है उन, उन उनको अपराधी डिक्लेयर कीजिए, उनके खिलाफ कार्रवाई कीजिए।
हाँ, तो जांच का इंतजार करना चाहिए, जांच पूरी हो जाए उसके बाद अदालती कार्रवाई में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
नहीं, जा, जांच किस बात की होनी है? कत्ल हुआ है कि नहीं हुआ है? कत्ल हुआ है कि नहीं हुआ है?
ये तय पुलिस करेगी, इन्वेस्टिगेट पुलिस करेगी।
कत्ल कत्ल हुआ है,
कत्ल हुआ है लेकिन ये तय पुलिस करेगी किसने किया, किन किन लोगों ने किया, कितने लोग शामिल थे, उसके पीछे कौन लोग थे।
मैं मैं मैं, मैं बिल्कुल बिल्कुल सही। ले, लेकिन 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 क्या आम
अदालत में ये गवाहों और सबूतों के आधार पर तय होगा या हम और आप बैठकर यहां तय कर सकते हैं?
नहीं, क्या आमतौर से ये होता है? आमतौर से ये होता है कि कहीं कत्ल हुआ, उसके घर वालों ने जिन जिन को नेम्ड किया, वो चाहे हत्यारे हैं या नहीं है, उनकी गिरफ्तारी होती है, उसके बाद जांच होती है और जांच में वो लोग जो बेगुनाह है वो निकाले जाते हैं।
तो आप कह रहे हैं भिवानी मामले में गिरफ्तारी नहीं हुई है?
आ, आप तो, आप तो गिरफ्तार करने को तैयार नहीं है, मुकदमा लिखने को तैयार नहीं है।
नहीं, एफआईआर हुई है।
मो, मोनू मोनू कहाँ है उसमें?
एफआईआर में जिन लोगों के नाम है वो नाम वो नाम सामने आए हैं।
मोनू कहाँ है उसमें? तो जा, जांच से पहले उसको निकाल दिया, जांच की नौबत नहीं आई, निकाल दिया उसे।
मोनू मा तो राजस्थान पुलिस की जांच, आपको तो राजस्थान जयपुर में जाके कांग्रेस का घेराव करना चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, हम तो हम हम तो हम तो राजस्थान भी जाएंगे, कांग्रेस का भी घेराव करेंगे। अभी हम अपने देश के प्रधानमंत्री से बात कर रहे हैं, जब यहां से जवाब नहीं मिलेगा फिर देखा जाएगा।
ठीक ठीक है। चौबीस के चुनाव में किधर हैं आप? बहुत दूर करीब ही है।
चौबीस के चौबीस के चुनाव में हम
आप योगी जी की तारीफ करते हैं, इसके क्या मायने समझे जाएं?
तो चौबीस का चुनाव योगी जी का चुनाव नहीं है, चौबीस का चुनाव देश का चुनाव है।
उत्तर प्रदेश में तो उत्तर प्रदेश कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में 80 सीटें जिस पार्टी के खाते में गई उसके दिल्ली पहुंचने का रास्ता साफ हुआ।
और, और
पिछले दो बार के आम चुनाव में यह बात देखी भी गई है और उससे पहले के चुनाव में भी देखी गई है। मैक्सिमम सीटें बीजेपी को गई हैं,
अभी अभी उत्तर प्रदेश का मुसलमान नहीं बल्कि पूरे देश का मुसलमान वेट एंड वॉच वाली पोजीशन में है। अभी कोई फैसला नहीं हुआ है कि 24 में कहां जाना है, क्या करना है, किसके साथ रहना है, पूरे देश का मुसलमान।
पूरे देश का मुसलमान।
तो अब हालात देख रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, तमाम दानिश्वर हजरात हमारे गौर कर रहे हैं और जहां भी जाएंगे यकमुश्त जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी जो इस गलतफहमी में है कि वो पसमांदा अपने साथ ले जाएगी <laughs> और तो ये ये गलतफहमी है। मुसलमान जहां जाएगा इकट्ठा जाएगा और सरकार हम बनाने में कामयाब हो या ना हो, लेकिन हमें अपने देश के लिए जो बेहतर लगेगा इंशाल्लाह वो फैसला किया जाएगा। और मुमकिन है कि वो फैसला नरेंद्र मोदी के हक में हो जाए या योगी आदित्यनाथ के हक में हो जाए या राहुल गांधी के हक में हो जाए। तो योगी आदित्य नरेंद्र मोदी के पास अभी तकरीबन एक साल, कुछ कम सही, लेकिन तकरीबन एक साल है। इस एक साल में अगर वो अपनी कथनी और करनी के अंतर को कुछ कम कर देते हैं तो मुमकिन है कि उनके हक में फैसला
एक और पार्टी है, कहती है मुसलमान के रहनुमा, मुसलमानों के रहनुमाई के बड़े बड़े दावे करती है। अब यहाँ पे भी आई थी चुनाव लड़ने के लिए, आप समझ गए हो किस पार्टी की बात कर रहा हूं मैं। इत्तेहादुल मिल्लत काउंसिल उतनी एग्रेसिव नहीं दिखती है जमीन पर राजनीतिक मामलों में, बयानों के मामले में तो हर दूसरे दिन आप सुर्खियों में होते हैं, लेकिन जिस तरह से वो भी बयानों के मामले में सुर्खियों में होते हैं, लेकिन वो जिस तरह से इलेक्शंस लड़ते हैं अलग अलग स्टेट्स में जाके, आप क्यों नहीं लड़ते? क्या मुसलमानों के बड़े रहनुमाओं का जो एक तरह से करें सर्टिफिकेट, तो वो एमआईएम के पास है, आपके पास नहीं?
हो। नहीं, सर्टिफिकेट की बात नहीं है। मैं मैं दूसरी स्टेट में जाके लड़ना तो अलग बात है। पिछले दस साल से मैं यूपी में ही चुनाव नहीं लड़ा हूं, बरेली में चुनाव नहीं लड़ा हूं। मैंने जब ये देखा कि जिनको मैं हराना चाहता हूं मेरे लड़ने से उनका फायदा हो रहा है, तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे चुनाव नहीं लड़ना चाहिए। मैंने चुनाव नहीं लड़ा, मेरी पार्टी ने चुनाव नहीं लड़ा।
तो एमआईएम के चुनाव लड़ने से किसी का फायदा होता है?
तो तो, तो वो तमाम लोग वो तमाम लोग जो मुसलमानों के हिमायती अपने आप को कहते हैं और किसी ना किसी रूप में वो मुसलमानों का नुकसान करते हैं और दुश्मनों का फायदा करते हैं, तो मैं उन्हें मुसलमानों का हिमायती नहीं मानता।
हम्म।
उन्हें ऐसे लोगों को मैं हिमायती नहीं मान... हिमायत यह है कि हमने पिछले दस साल से चुनाव नहीं लड़ा है, सिर्फ इसलिए कुर्बानी दी है कि हमारी वजह से दूसरों को फायदा ना पहुंचे, जो मुखालिफीन है उनको फायदा ना पहुंचे। और आने वाले चुनाव में भी फैसला जो भी हो, इत्तेहाद मिल्लत चुनाव खुद लड़े, किसी के साथ गठबंधन करे या किसी का समर्थन करे। मेरा मानना यह है कि 2024 में संपूर्ण विपक्ष को अपनी अपनी अना को बालाए ताक रखकर अपने देश के हित के लिए सबको सर जोड़कर बैठना चाहिए। और जो लोग नहीं बैठते हैं, मैं ये समझता हूं कि वो अपनी पार्टी और अपने हित के बारे में सोचते हैं, देश हित के बारे में नहीं सोचते हैं।
एक सवाल और आखिरी आपसे ये कि आप कह रहे हैं कि एमआईएम, एआईएमआईएम दूसरी या जो सत्ताधारी राजनीतिक पार्टी उसका फायदा कराती है हर जगह चुनाव लड़के, तो आप ये काम नहीं करना चाहते।
नहीं, मैं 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 ये नहीं कह रहा हूं कि वो उनका फायदा कराती है, वो एक पार्टी है, उन्हें लड़ना चाहिए, लड़ेंगे। उनका ये कहना है कि हम पार्टी है, हमें लड़ना है। हम पार्टी हैं, हमें भी लड़ना चाहिए, लेकिन हम ऐसी पार्टी नहीं है कि अपनी पार्टी के फायदे के लिए हम अपने लोगों का नुकसान कर दें। और जो अपनी पार्टी को फायदा पहुंचा तो वो वोटों की राजनीति है, और वो जो कुछ भी करेगा वो वोटों की वोट हासिल करने के लिए करेगा, वो मुसलमान के लिए नहीं करेगा।
तो ओवैसी जी अभी भिवानी गए थे वहां पे परिवारों से मिलने के लिए जो कि पीड़ित परिवार हैं, आप नहीं गए, तो वो एजेंडा सेट करने गए थे।
मैं नहीं गया। नहीं, बताइए मैं वहां जाके उनकी क्या मदद कर सकूंगा, अलावा इसके कि उनके गम में शरीक हो जाऊं, उनकी कोई मदद नहीं कर सकता। मैं ये मदद कर रहा हूं जो आपके जरिए मैं अपनी बात पहुंचा रहा हूं, ये उनकी मदद है। और मैं दिल्ली का घेराव करने जा रहा हूं, ये उनकी मदद है, उनको इंसाफ मिलना चाहिए, ये उनकी मदद है। तो उनके घर जाके फोटो खिंचवा के मैं आ, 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 मीडिया में आकर चाहूं कि मैं ये दिखा दूं कि मैं बहुत मुसलमानों का हमदर्द और हिमायती हूं, ये बिल्कुल सरासर हम अपने साथ धोखा कर रहे हैं। तो ओवैसी साहब के बारे में भी मैं इस तरह ज़रूर कहूँगा कि ओवैसी साहब यकीनन मुसलमानों के हमदर्द और हिमायती हैं, लेकिन उनकी पार्टी के चुनाव लड़ने से जो नुकसान उन्होंने पहुंचाया है वो आज तक भारतीय जनता पार्टी भी मुसलमानों को उतना नुकसान नहीं पहुंचा सकी। और एक और ख़ास बात आज आपको बता रहा हूं जो इससे पहले मैंने कभी नहीं कही, आज कहने पर मजबूर हो रहा हूं कि 2014 में नरेंद्र मोदी को गुजरात के अलावा लोगों ने पहचाना, बाहर निकल कर आए, गुजरात से बाहर निकल कर आए नरेंद्र मोदी। और 2014 से पहले हैदराबाद के अलावा मुझे बताएं कि ओवैसी साहब को पूरे भारत में कहां कौन जानता था। पसे पर्दा क्या क्या मामलात हैं ये सब अब सामने आना शुरू हो गए हैं। मुसलमानों का कौन हमदर्द है, कौन हिमायती है और कौन हिमायत की आड़ में मुसलमानों के साथ धोखा कर रहा है, ये तमाम चीजें मुसलमानों ने समझ ली हैं। मैं इतना और बता दूं कि बड़ी गहरी साजिशें मुसलमानों के खिलाफ रची जाती हैं। आपके पास उतना समय नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम दूंगा। देश का बंटवारा हुआ, इल्ज़ाम यह है कि मुसलमानों ने बंटवारा कराया, मोहम्मद अली जिन्ना ने बंटवारा कराया। सच्चाई ये है कि उस बंटवारे का असल जिम्मेदार जो है वो गुजरात का एक बनिया जो बराए नाम मुसलमान हुआ था, इस्लाम को पढ़कर या इस्लाम के लिए मुसलमान नहीं हुआ था, उसका इस्तेमाल आरएसएस ने अपने फायदे के लिए किया। हिंदू राष्ट्र बनाने की उनकी नीयत थी। लोगों ने मोहम्मद अली जिन्ना को मुसलमान समझ के लब्बैक कह दिया। जिस तरह लब्बैक ओवैसी को कहा जा रहा है, बिल्कुल उसी तरह लब्बैक उस वक्त मोहम्मद अली जिन्ना को किया गया था, जबकि जिन्ना मुसलमान भी नहीं था और जिन्ना मुसलमानों का हिमायती भी नहीं था, बल्कि वो अपने समाज से, अपनी बिरादरी से, अपने हिंदुओं से, अपने देश से वो बदला लेने के लिए उसने बंटवारा कराया था और उसका रिमोट आरएसएस के हाथ में उस वक्त था।
तो आप कह रहे हैं ओवैसी जिन्ना के रास्ते पर हैं,
मैं बता रहा हूं कि ऐसे तमाम लोग जो जज्बाती बातें करके अपने साथ लेकर जाते हैं वो मुसलमानों के गद्दार हैं। जैसे ओवैसी, जैसे मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों के साथ गद्दारी करके मुसलमानों को कमजोर करने का काम किया और
देश को कमजोर करने का काम किया।
देश को कमजोर करने का, देश को बांटने का काम किया। मुसलमानों ने देश नहीं बांटा, आरएसएस ने बांटा। और मैं बताता हूं, उसके बाद गांधी जी की हत्या करवाई। जब पाकिस्तान बंटवारा होने के बाद जब यह तय हो गया कि मुसलमान नहीं जा रहे हैं पाकिस्तान, मुसलमान यही रहेगा, तो दोबारा फिर गांधी जी की हत्या इसी नीयत से करवाई कि जो मुसलमान हिंदुस्तान में बाकी रह गया है ये मारकाट हो जाए, इनका कत्लेआम कर दिया जाए और ये डरकर भाग जाए और हिंदू राष्ट्र कायम हो जाए। तो ये दो हमले हम इनके नाकाम कर चुके हैं। बंटवारा हुआ, हम नहीं गए, गांधी जी का कत्ल हुआ और गांधी जी का हत्यारा पकड़ा गया और लोगों को पता चल गया कि असल में मुसलमानों, उस वक्त गवर्नमेंट ने बाकायदा लाउड स्पीकर से, रेडियो से ऐलान करवाया कि किसी मुसलमान ने नहीं मारा है।
ठीक है, इतिहास की बातें फिर कभी और करेंगे, लेकिन आप जो मोटी बात कह रहे हैं कि ओवैसी उसी रास्ते पर है।
मोटी बात मैं ये कह रहा हूं कि मुसलमान मुसलमान जज्बात में जब जिसके साथ गया है उसने अपना नुकसान किया है। जज्बात में नहीं बल्कि सूझबूझ के साथ, फैसला सूझबूझ के साथ होना है। और इस वक्त भारतीय जनता पार्टी से भी हमारी कोई लड़ाई नहीं। भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है, कांग्रेस एक पार्टी है जो हमें बेहतर पैकेज देगा, जो आने वाले पांच सालों के लिए अपना बेहतरीन प्रोग्राम पेश करेगा देश हित में। हमारे, हमें क्या दे रहे हो, हमें स्पेशल अटेंशन नहीं चाहिए।
लेकिन जो देश के हित में बेहतर पैकेज देगा उसका इंशाल्लाह साथ दिया जाएगा। नरेंद्र मोदी अभी सात आठ महीने इनके पास बाकी हैं, अगर ये अपने तौर तरीके दुरुस्त कर लेते हैं तो हम नरेंद्र मोदी के भी खिलाफ नहीं। भारतीय जनता पार्टी से हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, कांग्रेस से हमारी कोई दोस्ती नहीं है। हम अपने देश से प्यार करते हैं और देश हित के लिए किसी के भी साथ जाने को तैयार हैं।
आखिरी सवाल रजा साहब, चूंकि इंटरव्यू काफी लंबा हो गया तो एक सवाल मैं आखिरी जाते जाते आपसे ले लूं। तो उम्मीद है कि इस इंटरव्यू के बाद या इस साक्षात्कार के बाद रजा साहब महाभारत की बात, खून खराबे की बात, आमने सामने की बात, लड़ाई की बात, उकसाने वाली बात, इस तरह की बातें जो देश के गंगा जमुनी तहजीब में खटास डालने का काम करे, ताना बाना को कमज़ोर करे, इस तरह की बातों से परहेज करेंगे।
नहीं, महाभारत का मैं जब नाम ले रहा हूं तो ये आपको ये क्यों लग रहा है महाभारत का नाम आप नहीं लेते हो? महाभारत आप पढ़ते नहीं हो?
आपने एक कहावत सुनी, कई लोग बोलते कि अरे भाई घर पे महाभारत हो गया।
नहीं नहीं, महाभारत में झगड़े के लिए नहीं कह रहा हूं मैं। महाभारत मैं महाभारत जैसे हालात जो देश में बन रहे हैं उनसे बचाने की बात कर रहा हूं, इसलिए महाभारत का नाम ले रहा हूं। महाभारत में झगड़े के लिए नहीं कह रहा हूं, बल्कि इसलिए कह रहा हूं कि झगड़ा नहीं होना चाहिए।
उम्मीद है आपके संदर्भ को लोग समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन जिस तरह के बयानात आपके आते हैं वो सीधे सीधे इस तरह से जाहिर होते हैं कि आपने सामने से आकर चुनौती पेश किया, धमकाने की कोशिश की। बहरहाल आपने सारे सवालों का बेबाकी से जवाब दिया और बड़ी खुलकर अपनी बातें रखी। तौकीर रजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया IndiaTV को वक्त देने के लिए और एक लंबी बातचीत में हिस्सा लेने के लिए तहे दिल से आपका शुक्रिया करूंगा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।